वीडियोज वो होते हैं जो आपके कम्प्यूटर या लैप्टॉप की स्क्रीन पर राइट साइड में या फिर यदि आप मोबाइल एप पर वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे शो होते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि ये सजिशन किस बेसिस पर होते हैं YouTube हमारे हर action पर नजर रखता है जैसे की हम कौन सा वीडियो देख रहे हैं किस टाइब के वीडियोज हम अक्सर देखते हैं और हमारी watch history में किस तरह के वीडियोज हैं और इन ही वीडियोज को आधार मान कर यूट्यूब हमें similar वीडियोज सजिस्ट करता है और यही वीडियो हमें अपने computer या mobile screen पर दिखते हैं ये suggested videos किसी भी YouTube channel के हो सकते हैं चाहे आपने उन channel पर पहले कभी visit किया हो या ना किया हो चलिए अब बात करते हैं कि आप अपने videos के लिए ऐसा क्या करें जिससे वे ज्यादा से ज्यादा दूसरे viewers के suggestion में आए तो सबसे पहले आता है make a strong call to action इसके बाद आता है suggest to watch next याने कि आपको अपने video पर अपने viewers को ये suggest करना है कि वो आपका अगला video भी देखे videos की series तयार करने से आपके viewers को आप अगला या पिछला video देखने के लिए suggest कर सकते हैं वीडियो suggest करने के लिए अपने YouTube channel पर playlist तयार करें जैसे किसी एक topic पर यदि आपने 5-6 तरह के वीडियो बनाए हो तो उनकी playlist तयार कर लें इससे viewers ये समझ जाएंगे कि आपके पास इस तरह के और भी videos हैं अपने वीडियो की आखरी स्क्रीन पर आप अपने दूसरे वीडियो की link या thumbnail दे सकते हैं जिससे viewer को अगले वीडियो की जानकारी मिल जाएगी तो ये थी जानकारी अपने वीडियो को suggestion करेंगे